दोस्तों, पिछला वीडियो में हमने ओल्ड इंग्लिश पढ़ा था। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Age of Chaucer. दोस्तों 1066 टू 1340 एंग्लो नॉर्मन था और 1340 के बाद यानी 1340 टू 1400 ये Age of Chaucer कहा जाता है। दोस्तों, चौसर के नाम से ये पूरा एज जाना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि चौसर जो थे वो इकलौते ऐसे मोस्ट प्रोमिनेंट राइटर थे जो इस एज में उन्होंने अपने वर्क्स लिखे। बाकी बहुत सारे राइटर्स को भी आगे हम जानेंगे, लेकिन चौसर ही थे जो इंग्लिश को एज अ मॉडर्न लैंग्वेज के रूप में डेवलप किया। और इनके बाद, इनके लिटरेचर के बाद बहुत सारे राइटर्स इनका वर्क से इन्फ्लुएंस होकर अपने वर्क्स लिखे, यानी इनके बहुत सारे फॉलोअर्स देखने को मिलेंगे जो आगे की इस वीडियो में हम बताएंगे। दोस्तों, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी कहा था कि 1340 से पहले यानी 1340 से पहले जो जितने भी लिटरेरी वर्क थे या लिटरेचर थे वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वो स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं थे, एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज में नहीं थे, उनका फॉर्मेट का कुछ पता नहीं था और उनके जो भी वर्क्स थे उनका कुछ पता नहीं कि उनके राइटर्स कौन हैं। और कुछ वर्क्स भी मिलते हैं तो कुछ ज़्यादा उनका एविडेंस मिलता नहीं कि कौन से राइटर्स उनको पब्लिश कराए, किसने उन वर्क्स को लिखा, या फिर बहुत सारे राइटर भी मिले जिनका वर्क्स का कुछ पता नहीं, तो इसलिए वो एज इंपॉर्टेंट। लेकिन ये age, age of Chaucer important है, लेकिन tgt pgt में Age of Chaucer से बहुत लिमिटेड क्वेश्चंस होते हैं। फिर भी मैं एक बैकग्राउंड देने के लिए इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे Age of Chaucer. दोस्तों, इस टाइम तक इटली में रेनेसा आ, आ चुका था। रेनेसा मतलब अभी फिलहाल इतना समझिए कि ये लिटरेरी मूवमेंट था जो कि ग्रीक आर्ट एंड लिटरेचर का प्रभाव था। यानी आज के टाइम में जो भी हम लिटरेचर में पोएट्री देखते हैं, ड्रामा देखते हैं, सोनेट देखते हैं, तो उस टाइम लिटरेचर का जो बेसिक फॉर्मेट था वो इटली में आ चुका था। मोटा मोटी आप इस चीज़ को इतना समझिए कि ये रेनेसा इटली में आ चुका था, जो कि जिसका प्रभाव थोड़ा लेट आया इंग्लैंड में। तो इस टाइम चौसर थे और इन्होंने वहाँ से इन्फ्लुएंस, इटली फ्रांस से जो रेनेसा पहुँच चुके थे, बहुत सारे वर्क्स पब्लिश हो चुके थे। दांते, पेट्रार्क, बोकासियो, ये बड़े-बड़े राइटर इनका वर्क पढ़कर चौसर उनको ट्रांसलेट करना शुरू किए, उनके वर्क्स को समझना शुरू किए और उस चीज़ को इंग्लैंड की धरती पे लाके वो लिटरेचर को एज अ वर्क पब्लिश करने की सोची। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस टाइम चौसर ने सीड्स बो दिए, बीज बो दिए मॉडर्न एज के लिए। मॉडर्न एज में जो भी वर्क्स मिलते हैं, यानी इनका बीज अगर हम समझें तो चौसर के टाइम में ही ये बीज बोया जा चुका। यानी ड्रामा समझ लीजिए, पोएट्री समझ लीजिए, या फिर आप नॉवेल की जो भी वर्क्स अभी हमें देखने को मिलते हैं वो भी चौसर के एज में चौसर ने लिखना शुरू किया और उन्होंने अपना बेस्ट दिया। हालांकि पोएट्री में तो वो सफल रहे, नॉवेल में वो सफल नहीं हो पाए। और रही बात प्रोज की, तो प्रोज के वर्क्स में भी मोटा मोटी एक व्यूज़ वो दे गए अपने आने वाले जनरेशन। तो लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से ये एज तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस एज को अनरेस्ट एंड ट्रांजिशन एज कहा जाता है। जो हम आगे जानेंगे कि ये ट्रांजिशनल एरा जो कहा जाता है इसे फर्स्ट ट्रांजिशनल एज कहा जाता है, वो क्यों कहा जाता है हम आगे समझेंगे। इस टाइम जियोग्राफिकल डिस्कवरीज बहुत सारे हुए और रिफॉर्मेशन भी हुआ, जो कि चर्च का रिफॉर्मेशन हुआ। उसमें सबसे बड़ा नाम आता है विक्लिफ, है ना। और यहीं से प्रोटेस्टेंटिज्म का जो एक अलग से कास्ट निकल कर आया, जो कि प्यूरिटन एज में इस चीज़ का आप समझेंगे कि ये प्रोटेस्टेंटिज्म का क्या प्रभाव रहा आगे चल। तो यहीं से प्रोटेस्टेंटिज्म जो डेवलप हुआ, यानी विक्लिफ या विक्लिफ के जो फॉलोअर्स थे उन्होंने चर्च को, जो कैथोलिक चर्च था, उसको रिफॉर्म किया। यानी चर्च के अंदर जो भी करप्शंस चल रहे थे, रूढ़िवादी सिद्धांत चल रहे थे, उनको उन्होंने बदला, उस चीज़ को लोगों तक सही मैसेज पहुंचाकर रिफॉर्म किया चर्च को। इसे भी हम थोड़ा आगे समझेंगे। इस एज में इकोनॉमिकल डिसकंटेंट भी रहा, बहुत सारे इकोनॉमिकल कंडीशन खराब रहा क्योंकि ब्लैक डेथ इस समय आया था, वार ऑफ रोजेज भी हो रहे थे। हाँ, वार ऑफ रोजेज थोड़े देर में आपको समझ में आया। हंड्रेड ईयर ऑफ वार्स भी चल रहे थे, ये भी हम आप, आगे चलकर आपको बताएंगे। तो हम बताना चाह रहे हैं कि ये जो एज है, यानी age of Chaucer, बेसिकली ये हिस्ट्री ऑफ English literature के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें tgt pgt के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि tgt pgt age age of Chaucer में से एज के बैकग्राउंड से क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं आज तक, ठीक है। ओल्ड इंग्लिश तो होगा ही नहीं, और ये चौसर से अगर कुछ चीज़ पूछे जाएंगे तो इस वीडियो में बस जितना मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ वो काफ़ी होगा आपके लिए। तो age of Chaucer के राइटर्स को सबसे पहले बता देते हैं कि age of Chaucer में कौन-कौन से राइटर्स हैं। तो आपके स्क्रीन में अभी दिख रहे हैं age of Chaucer के राइटर और इनके वक्त, ठीक है। अब समझते हैं मोनार्की को, यानी इंग्लैंड में 1340 टू 1400 के बीच कौन-कौन सा मोनार्की चला, कौन-कौन से किंग्स एंड क्वींस का थ्रोन चला। तो पिछले वीडियो में हमने विलियम फर्स्ट से एडवर्ड थर्ड के बीच का जो किंग्स एंड क्वींस थे उनको, उनके बारे में आपको बताया। अब हम जानेंगे एडवर्ड थर्ड यानी 1377 टू नाइनटीन, अ, 1399। तो एडवर्ड थर्ड का इस तरह से इनका फैमिली चार्ट के रूप में समझ सकते हैं कि एडवर्ड थर्ड के जो सन्स एंड डॉटर्स इस तरह से हैं। एडवर्ड द ब्लैक प्रिंस जो कि अर्ली एज में इनका डेथ हो जाता है, तो इसका ग्रैंड सन यानी रिचर्ड 1377 के बाद 1999 तक अपने थ्रोन को आगे चलाते हैं। क्योंकि रिचर्ड थर्ड एक अनपॉपुलर किंग होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता है थ्रोन को चलाने के। तो इनके बाद हेनरी फोर यानी इनका जो कजन होता है, इसका जो गोतिया होता है, इसके बाद का वो शासनकाल यानी हेनरी फोर 1399 टू 1413 का शासनकाल चलता है। इसके बाद हेनरी फिफ्थ थर्टीन फोर, अ, फोर्टीन थर्टीन टू 1422, फिर हेनरी सिक्स 1422 टू 1601 यानी 1461। क्योंकि रिचर्ड थर्ड एक अनपॉपुलर किंग रहते हैं, उस चीज़ के लिए हेनरी फोर अपना क्लेम करते हैं क्वीन सॉरी किंग बनने के लिए, तो इनके बीच एक शीत युद्ध चलने लग जाता है। यानी ये दो अलग अलग रॉयल हाउस में बंट जाते हैं, जिनको यॉर्क ब्रांच और लैंकेस्टर ब्रांच कहा गया, यानी यॉर्क हाउस और लैंकेस्टर हाउस। और ये दो अलग अलग हाउस होने के कारण इनका जो सिंबल था रेड रोज और वाइट रोज, इनके कारण इनके बीच का जो शीत युद्ध चलने लग गया उसे ही वार ऑफ रोजेज कहा कहा जाता है। और वो वार ऑफ रोजेज हुआ इसलिए क्यों? क्योंकि ये दो अलग अलग हाउस थे और ये अपने अपने तरीके से क्लेम करते थे कि इसके बाद का जो राजा होना है इसे होना चाहिए था। इस चीज़ को आप समझिए, यानी हेनरी फिफ्थ तक यॉर्क वालों को कोई इशू नहीं था, लेकिन जैसे ही हेनरी सिक्स बनता है तो 1461 के बाद एडवर्ड फोर्ड भी, एडवर्ड फोर जो था 1461 में क्लेम करने लग जाता है कि इसके बाद का जो किंग होगा वो एडवर्ड सिक्स होंगे, यानी मैं होऊंगा। क्यों? क्योंकि मैं भी एक रॉयल हाउस का मेंबर हूँ, मेरे अंदर भी रॉयल हाउस का खून है, ठीक है, मेरे अंदर भी रॉयल हाउस का खून बह रहा है, तो इसके बाद का जो राजा होना चाहिए एडवर्ड सिक्स, एडवर्ड फोर, यानी मुझे भी होना चाहिए। और इस तरह से क्लेम करता है और हेनरी सिक्स को 1461 में हरा देता है, लेकिन महज 9 साल तक वो अपना थ्रोन चला पाता है। फिर दोबारा से ये जो हेनरी सिक्स होता है 1470 में वो अपना थ्रोन वापस ले लेता है, लेकिन एक साल तक वो जैसे ही चला चला पाता है, फिर से दोबारा एडवर्ड फोर अपना थ्रोन वापस ले लेता है। और इसी दोनों के बीच का जो वार था, वार ऑफ रोजेज कहा। इसके बाद रिचर्ड थर्ड, एडवर्ड फोर के बाद रिचर्ड थर्ड अपना गद्दी संभालता है 1430, 1483 टू 85। और ये रिचर्ड थर्ड एडवर्ड फोर का भाई होता है। एडवर्ड फोर का एक बेटा जो एडवर्ड फाइव होता है वो यंग सन होता है, मतलब बच्चा होता है, उसका एज किंग बनने का एज नहीं हो पाता, इसलिए रिचर्ड थर्ड क्लेम करता है और रिचर्ड थर्ड राजा बनता है। लेकिन एडवर्ड फोर की एक डॉटर होती है जो एलिजाबेथ के नाम से जाना जाता है, और ये एलिजाबेथ यॉर्क फैमिली से होता है, इसलिए इसका जो संतान होता है यानी हेनरी सेवन, वो क्लेम करता है नेक्स्ट किंग के लिए, यानी 1485 में अपना थ्रोन संभालता है हेनरी सेवन, यानी 1485 1509 हेनरी सेवन का शासनकाल चलता है। और क्योंकि हेनरी सेवन यॉर्क फैमिली और लैंकेस्टर फैमिली दोनों का संतान होता है, यानी इनके जो मदर फादर होते हैं यॉर्क फैमिली और लैंकेस्टरियन दोनों के बीच का फैमिली होता है, इसलिए यहाँ से एक नया रॉयल हाउस बनता है जिसको हाउस ऑफ ट्यूडर कहा गया, यानी हाउस ऑफ ट्यूडर के अंदर अब हेनरी सेवन अपना थ्रोन संभालता। फिर इसके बाद हेनरी एट इनका बेटा होता है, सन होता है, जो 1509 टू 47 ये अपनी मोनार्की को आगे बढ़ाते हैं, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। फिलहाल पॉलिटिकल बैकग्राउंड को हमें इतना ही जानना है। अब बढ़ते हैं आगे। Age of Chaucer में चौसर के अलावा बहुत सारे राइटर्स, उनका लिस्ट और उनके वर्क्स अभी आपके स्क्रीन में दिख रहा हो। लेकिन जैसा कि हमने पहले बताया कि चौसर ही एक ऐसे प्रोमिनेंट राइटर जिनका लिटरेरी वर्क ओरिजिनल या फिर कहें कि मॉडर्न इंग्लिश का रेफरेंस बना, इसलिए इस एज को Age of Chaucer यानी चौसर के एज के नाम से भी जाना जाना जाता है। इसके अलावा जो और बड़े बड़े राइटर हैं वो हैं दूसरे बड़े राइटर Age of Chaucer में, वो हैं जॉन विक्लिफ। और जॉन विक्लिफ चौसर एज के एविडेंस के रूप में जाना जाता है। पहले राइटर थे जो चौसर के कंटेम्प्रेरी होने के साथ साथ वो ऐसे राइटर थे जिन्होंने चैलेंज किया ऑथोरिटी ऑफ कैथोलिक चर्च, यानी चौसर के अंदर जो भी करप्ट, जो भी रूढ़िवादी सिद्धांत, उनको डिक्लाइन करा। और ये मूवमेंट काफ़ी लंबे टाइम तक चला और आगे जाकर मार्टिन लूथर जो कि लगभग डेढ़ सौ सालों तक इसको आगे लेकर गए। और इस मूवमेंट में मैन एंड गॉड के बीच, मैन एंड गॉड के बीच जो बैरियर था, जो मिसअंडरस्टैंडिंग था, चीज को रिवील किया बहुत ही आसान तरीके से। मूवमेंट क्योंकि बड़ा था तो ये काफी लंबे टाइम तक चला और इसका पूरा पूरा क्रेडिट जाता है जॉन विक्लिफ को। और जॉन विक्लिफ इस चीज को संभव कर सके, क्यों? क्योंकि वो बाइबल को ट्रांसलेट, क्योंकि किंग के बाद दूसरा जो सबसे बड़ा पावर था वो चर्च के पास था और चर्च उस टाइम करप्शन का सबसे बड़ा मीडियम था, यानी चर्च के अंदर बहुत सारे करप्शन और चर्च में जो भी बिशप्स या पोप वो हवाला देते थे क्या बाइबल में ये चीज़ लिखा हुआ है या बाइबल में ये चीज़ है, और उस चीज़ को रिवील किए जॉन विक्लिफ अपना वर्नाकुलर लैंग्वेज में, लोकल डायलेक्ट में, हिब्रू से इंग्लिश में ट्रांसलेट, और इसको फर्स्ट ट्रांसलेशन ऑफ बाइबल भी कहा जाता है जॉन विक्लिफ के work.
That's all we get for today from our channel in the next video. Till then, please like, share and subscribe. Jai Hind.